हेलो साथियों, नमस्कार। AK ONLINE CLASSES में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं अजय सर आज आप लोगों के बीच एक बार फिर पुनः TGT PGT ART यानी कला से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियो पे साथियों प्रश्न लेके आया हूँ। उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा साथियों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कमेंट जरूर करिए और अधिक से अधिक अपने मित्रों के पास शेयर करिए साथियों। तो जैसे कि साथियों कुछ लोग पूछ रहे थे कि सर आप किस बुक से पढ़ा रहे हैं, कौन सा बुक प्रयोग करते हैं, कौन सा बुक अच्छा है साथियों। तो तमाम बुक हैं साथियों मार्केट में, लेकिन उसमें जो आपके और रीता प्रताप की जो बुक है साथियों कला के लिए ये भी महत्वपूर्ण बुक है रीता प्रताप की। उसके बाद आपको मिल जाएगा जैसे घटना चक्र, घटना चक्र मिल जाएगा, एक राकेश गोस्वामी की पुस्तक है साथियों कला के लिए। तो ये तमाम पुस्तक हैं साथियों जो बहुत ही अच्छे तरीके से इसमें समझाया गया और लिखा गया है। तो घटना चक्र है साथियों, घटना चक्र से भी आप जो प्रश्न होता है उसकी व्याख्या दी होती है, तो घटना चक्र से भी आप जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा प्राप्त कर सकते हैं। तो मित्रों आपके स्क्रीन पर सबसे पहले दिखाई दे रहा है कांगड़ा शैली में कितने प्रकार की नायिकाएँ होती थी ना, कह रहा कि कांगड़ा शैली में कितने प्रकार की नायिकाएँ होती थी। तो इसमें चार ऑप्शन दिया गया है मित्रों, देखिए दो सात तीन पाँच। तो कांगड़ा शैली में पूछ रहा है कि कितने प्रकार की नायिकाएँ होती हैं, तो आपके स्क्रीन पे दिया गया है। तो चारों ऑप्शन में जो आपका सबसे अच्छा आंसर होगा साथियों तो होगा कांगड़ा शैली में तीन प्रकार की नायिकाएँ पाई जाती थी। कितने प्रकार के साथियों? तीन प्रकार की, जिन्हें कहा जाता था स्वकीया, दूसरा परकीया और तीसरा सामान्य। ये तीन प्रकार की नायिकाएं होती थी कांगड़ा शैली में। और कांगड़ा शैली में नारी अंकन का सबसे अधिक सुंदर साथियों देखने को मिलता है कांगड़ा के पहाड़ी शैली में। तो अगले महत्वपूर्ण प्रश्न पर चलते हैं साथियों। अंडाकार रूप में, अंडाकार रूप में व्यक्त चित्रण किस शैली में हुआ है? कैसा रूप बोल रहा है? अंडाकार रूप व्यक्त चित्रण किस शैली में हुआ है? तो राजस्थानी शैली में, कंपनी शैली में, अपभ्रंश शैली में या पहाड़ी शैली में? तो चारों ऑप्शन आपके सामने है। तो इसमें से देखिए अंडाकार का रूप चित्रण हुआ था किस शैली में हुआ था। तो इसमें जो साथियों अंडाकार का जो रूप का चित्रण हुआ था मित्रों देखने को हमको पहाड़ी शैली में मिलता है। किस शैली में मिलता है साथियों? पहाड़ी शैली में होता है। पहाड़ी चित्रकला की कांगड़ा शैली में अंग तथा भाव भंगिमाओं का सजीव चित्रण हमें देखने को मिलता है। तो किस शैली में साथियों? पहाड़ी शैली में। इसी शैली में साथियों क्या होता था, जैसे लंबी पतली भौहें, चमकीली आंख, अंडाकार भरे हुए चेहरे तथा पतली कमर, लंबी पतली उंगलियां, लहराते बाल भी देखने को मिलते हैं साथियों। तो पहाड़ी शैली में।
अगला है, पहाड़ी चित्रों का निर्माण कब से प्रारंभ हुआ? ये पहाड़ी चित्रों का जो निर्माण कब से पूछ रहा है कि प्रारंभ हुआ, बीसवीं शताब्दी से, अठारहवीं शताब्दी से, ग्यारहवीं शताब्दी से या इक्कीसवीं शताब्दी से? पहाड़ी चित्रों का निर्माण कब से प्रारंभ हुआ? तो साथियों यहाँ पे जो आंसर आपका सबसे बेस्ट आंसर होगा, जो सही आंसर होगा, राइट is the answer आपका बी होगा। क्या होगा मित्रों? बी, अठारहवीं शताब्दी में। पहाड़ी चित्रों का जो निर्माण मित्रों देखने को मिलता है वो अठारहवीं शताब्दी से ही मिलता है, जिसका समय सत्रह सौ ईस्वी से लेके उन्नीस सौ ईस्वी तक प्रारंभ होता है। कितना साथियों? सत्रह से लेके उन्नीस ईस्वी तक, उन्नीस ईस्वी तक प्रारंभ होता है। सत्रहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध तक पश्चिमी हिमालय के क्षेत्र में किसी प्रकार की कला विकसित नहीं हुई थी मित्रों। अगला प्रश्न है आपका, पहाड़ी पेंटिंग किस समय विकसित हुई थी? विलंबित सत्रहवीं से प्रारंभिक अठारहवीं शताब्दी में, प्रारंभिक पंद्रहवीं से विलंबित सत्रहवीं शताब्दी में, विलंबित अठारहवां और प्रारंभिक उन्नीसवीं शताब्दी में। डी है प्रारंभिक अठारहवीं से विलंबित उन्नीसवीं शताब्दी तक। तो मित्र यहाँ पे जो आंसर आपका राइट होगा साथियों वो हो जाएगा डी वाला आंसर। कौन सा हो जाएगा? डी, अठारहवें से विलंबित उन्नीसवीं शताब्दी वाला, ये डी वाला आंसर आपका राइट हो जाएगा ना। अठारहवीं से जो चला था और उन्नीसवीं तक खत्म हुआ था साथियों, तो अठारहवीं से विलंबित उन्नीसवीं शताब्दी तक। ऊपर हमने अभी चर्चा भी किया था आपसे ना कि सत्रह से लेकर उन्नीसवीं तक, लेकिन सत्रह के बाद क्या है अठारह, तो अठारहवीं से लेकर उन्नीसवीं शताब्दी तक। अगला है, पहाड़ी चित्रकला मुख्यतः किस क्षेत्र की है? कह रहा है कि पहाड़ी जो चित्रकला मुख्यतः किस क्षेत्र की है? राजस्थान की पहाड़ियों की, कश्मीर की पहाड़ियों की, पंजाब की पहाड़ियों की या उत्तर प्रदेश की पहाड़ियों की? तो इम्पोर्टेंट प्रश्न साथियों, कई बार एग्जाम में पूछे गए, 2002 में पूछा गया था, 2004 में भी ये प्रश्न पूछे जा चुके हैं। तो इसमें जो आपका राइट आंसर साथियों सी वाला आंसर आपका राइट हो जाएगा, पंजाब की पहाड़ियों की है। पहाड़ी जो चित्रकला है मुख्यतः पंजाब की पहाड़ियों की है। पहाड़ी या कांगड़ा चित्रकला को डॉक्टर आर ए अग्रवाल ने मुख्यतः चार क्षेत्रों में विभक्त किया था। वो जो चारों क्षेत्र साथियों, कश्मीर राज्य का क्षेत्र है, दूसरा जम्मू का क्षेत्र है, तीसरा जात या थी रावी का क्षेत्र है या सतलज का है, और चौथा बिलासपुर टिहरी का क्षेत्र है साथियों।
अगले महत्वपूर्ण प्रश्न पर चलते हैं। प्राकृतिक चित्रण को किस शैली के चित्रों में महत्व मिला था? ना, प्राकृतिक जो चित्रण है इसे किस शैली में महत्व मिला? पहाड़ी में, राजस्थानी में, मुगल में या आधुनिक में? तो किस शैली में इसे महत्व मिला था? तो यहाँ तो जो प्राकृतिक चित्रण को महत्व मिलने वाली जो शैली थी साथियों, तो आपका हो जाएगा पहाड़ी शैली। तो ए वाला आंसर क्या हो जाएगा आपका? बिल्कुल राइट हो जाएगा ना। प्राकृतिक चित्रण को ही पहाड़ी शैली में सबसे ज़्यादा अधिक महत्व दिया गया था। और पहाड़ी शैली के अंतर्गत बारह मास आता है। क्या आता है साथियों? बारह मासा के जो चित्रों का अंकन सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। इसमें जो बारह मासा होता है साथियों, चैत्र माह से लेकर फागुन माह तक की प्राकृतिक की शोभा का वर्णन किया जाता है। पहाड़ी शैली में ही बसंत माह की वर्णन को देखने को भी मिलता है साथियों। अगला है, पहाड़ी चित्रों में किस रंगों का प्रयोग किया गया है? पहाड़ी चित्रों में किन रंगों का प्रयोग किया गया है? गहरे रंग, हल्के रंग, काले या सफेद रंग न। तो पहाड़ी चित्रों में जो रंगों का प्रयोग किया गया साथी, इन चारों रंगों में जो आपका जो गहरा रंग दिखाई दे रहा है, ये वाला ऑप्शन ये सबसे अच्छा होगा, क्योंकि पहाड़ी रंगों में जो प्रयोग किए जाते थे तो गहरे रंगों का प्रयोग किए जाते थे। जैसे गुलेर क्षेत्र में प्रसूत होकर चारों ओर फैली पहाड़ी शैली में में गहरे रंगों का प्रयोग किया जाता था। जैसे इस समय महाभारत, राज दरबार, रामायण में भी इन रंगों का प्रयोग किया गया है। पहाड़ी शैली का जो जन्म हुआ था साथियों 1760 ईस्वी में गुलेर में हुआ था। कहाँ हुआ था साथियों? 1760 ईस्वी में। कहाँ हुआ था? गुलेर, गुलेर में। अगला, मौला राम कौन थे? तो मौला राम साथियों कौन थे पूछ रहा है। ये मुगल चित्रकार थे, राजपूत चित्रकार थे, या पहाड़ी चित्रकार थे, या नेपाली चित्रकार थे मौला राम? तो मौला राम आपके जो थे साथियों ये कौन थे? मौला राम ये थे, ये पहाड़ी चित्रकार थे। कौन थे साथियों? मौला राम पहाड़ी चित्रकार थे। इनके द्वारा चित्रित प्रसिद्ध चित्र गोवर्धन धारण चित्र है ना। मौला राम जो चित्र बनाया था, जो जिनको सबसे ज्यादा प्रसिद्धि मिली थी जिन चित्र में, वो था गोवर्धन धारण चित्र। अगला है आपका, सबसे अधिक कृष्ण लीला के चित्र किस शैली में बने हैं? मुगल में, पहाड़ी में, राजस्थानी में या अपभ्रंश में ना। तो कृष्ण लीला के सबसे अधिक चित्र पूछ रहा है किस शैली में बने हैं। तो आपका जो इसमें राइट आंसर साथियों हो जाएगा बी। क्या हो जाएगा साथियों? बी। तो पहाड़ी शैली में सबसे अधिक कृष्ण लीला के संबंधित चित्र देखने को मिलते हैं साथियों।
एक कृष्णलीला से संबंधित जो चित्रकारी थी राजस्थान की चित्र शैली में भी देखने को मिलता है, लेकिन सबसे ज़्यादा बात पूछे तो ये पहाड़ी शैली में हो जाएगा। अगला है आपका गुलेर शैली के लगभग कितने चित्र प्राप्त हैं? गुलेर शैली के लगभग कितने चित्र प्राप्त हैं जो रामायण पर आधारित हैं? पंद्रह, दो सौ छः, ग्यारह या चौदह, जो रामायण पर आधारित हैं और गुलेर शैली के चित्र हैं। तो कितने चित्र हैं साथियों? तो चौदह चित्र, जो आपके यहाँ डी वाला आंसर है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, चौदह चित्र। गुलेर से संबंधित रामायण पर जो आधारित चित्र बने हुए चौदह चित्र हैं साथियों, जो राजा दिलीप सिंह के समय बने थे। कब बने साथियों? राजा दिलीप सिंह के समय। न गुलेर शैली के जो आरंभिक चित्र हैं पंडित सेव और उनके दो पुत्र थे मनकू और नैन सुख ने भी बनाए थे साथियों। गुलेर कलाम का जो विषय है साथियों क्या है मुख्यतः वो रामायण और महाभारत की प्रमुख घटनाओं से संबंधित जो चित्र थे उन्हीं चित्रों को बनाना था, उनकी प्रमुख विशेषता। अगला है सिकरे के साथ महिला किस शैली का चित्र है? गुलेर, बसौली, जयपुर या चंबा? न तो चारों ऑप्शन में देखिए साथियों, चम, चम, चारों ऑप्शन में जो आपका राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका गुलेर। क्या हो जाएगा साथियों? गुलेर। न सिकरे के साथ जो महिला को चित्रित किया गया था वो गुलेर शैली में दिखाया गया है, गुलेर शैली से संबंधित चित्र है साथियों। अगले महत्वपूर्ण प्रश्न पर चलते हैं। निम्न में से कौन सा राजस्थानी चित्रकला का केंद्र नहीं है? क्या पूछ रहा है? नहीं, नहीं वाले चीज को आपको ध्यान देंगे कि राजस्थानी चित्रकला का केंद्र नहीं है। तो इसमें जो आपका होगा किशनगढ़, बूंदी, चावंड या गुलेर। तो क्या हो जाएगा साथियों इसमें? गुलेर जो है यही जो है आपका राजस्थानी चित्रकला का केंद्र नहीं है। कौन सा? गुलेर। गुलेर चित्रकला का संबंध पहाड़ी कला से है मित्रों। किससे है? पहाड़ी कला से है। पहाड़ी कला में कांगड़ा शैली को रंग रूप देने एवं ऊंचाइयों तक पहुंचाने का महत्वपूर्ण कार्य गुलेर शैली का ही था साथियों। अगला है आपका प्रश्न, नैन सुख किस शैली का चित्रकार था? नैन सुख किस शैली का चित्रकार था? गुलेर का, कांगड़ा का, बसोली का, गढ़वाल का। तो नैन सुख जो साथी था किस शैली का चित्रकार था? तो ये था गुलेर शैली का। किस शैली का था साथियों? गुलेर शैली का चित्रकार था नैन सुख। नैन सुख जो था गुलेर शैली से संबंधित प्रसिद्ध चित्रकार था साथियों, जो 1740 ईस्वी में, कब साथियों? सत्रह सौ चालीस, सत्रह सौ चालीस ईस्वी में मैदानी प्रदेश में आया और मुगल कलाकारों ने नैन सुख के साथ मिलकर काम किया था।
ना, ये जो नैन सुख था साथियों, राजा बलदेव सिंह के राज परिवार से संबंधित चित्र बनाया था। अगला है, महाराजा संसार चंद ने निम्न में से किस शैली को संरक्षण दिया? किस शैली को संरक्षण
अरे हमारे पास चार्ज नहीं।
न, किस शैली को संरक्षण दिया? तो किशनगढ़, पहाड़ी, मुगल या राजपूत, किस शैली को संरक्षण दिया था साथियों? तो पहाड़ी शैली को। किस शैली को दिया था? पहाड़ी शैली को। महाराजा संसार चंद सत्रह सौ पचहत्तर से लेकर अठारह सौ तेईस ईस्वी ने पहाड़ी चित्र शैली को संरक्षण प्रदान किया था साथियों। अगला है, महाराजा संसार चंद इस शैली की चित्रकला के महान संरक्षक थे। महाराजा संसार चंद इस शैली के चित्र महान संरक्षक थे। कांगड़ा के, गढ़वाल के, बसौली के या गुलेर के। तो इसमें जो आपका राइट आंसर होगा साथियों क्या हो जाएगा? ए होगा। क्या होगा? ए, कांगड़ा शैली से। महाराजा संसार जो चंद का जो संबंध था साथियों की वो कांगड़ा शैली से संबंधित था। अगला है, कांगड़ा चित्र शैली किस राजा के समय विकसित हुई? मैं देखिए प्रश्न पूछ रहा है कि कांगड़ा जो चित्र शैली थी किस राजा के समय विकसित हुई? तो राजा गोवर्धन, राजा संसार चंद, राजा सावन सिंह, राजा हरि सिंह। तो किसके समय विकसित हुई साथियों? तो इसमें जो राइट आंसर होगा साथियों, राजा संसार चंद के समय विकसित हुई कांगड़ा शैली। अगला है, कांगड़ा चित्रकला की उन्नति किसके समय में हुई? ना, कांगड़ा चित्रकला की उन्नति पूछा किसके समय? राजा विधिचंद।